बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक बच्चा Aryan रहता था। Aryan बड़ा ही मिलनसार और आत्मविश्वासी बच्चा था। उसने गांव में अपने दोस्तों को बहुत समय देना शुरू कर दिया था। एक दिन उसने एक नए बच्चे को देखा जिसका नाम Neil था। Aryan ने Neil से दोस्ती करने का नाम लिया। धीरे धीरे उनकी मित्रता में और भी मजबूती आ गई। गांव में एक बड़ा मेला आया जिसमें बहुत सारे रंग बिरंगे गुब्बारे थे। Aryan ने देखा कि गुब्बारे आसमान में उड़ते हैं और उसने Neil से कहा, हमें भी अपने गुब्बारे उड़ाने चाहिए। दोनों ने मिलकर गुब्बारे बनाए और मेले के मैदान में पहुंचे। वहां देखकर उन्हें पता चला कि गुब्बारे बनाने के लिए एक स्पेशल तकनीक की आवश्यकता होती है। Aryan ने सोचा, हमें इसमें सफलता प्राप्त करने के लिए मिलकर काम करना होगा। उन्होंने मेहनत करते हुए गुब्बारे बनाए और उन्हें उड़ाने के लिए तैयार किया। लेकिन गुब्बारे उड़ाने का समय आया तो पता चला कि उनके गुब्बारे उड़ने की क्षमता कमजोर थी। Aryan थोड़ी देर उदास रहा, लेकिन फिर उसने देखा कि Neil उसे मुस्कुराते हुए देख रहा है। Neil ने कहा, हमने साथ में मेहनत की है और हमारे गुब्बारे शायद आसमान में नहीं पहुंच पाए, लेकिन हमने साथ में तकनीक सीखी है और मिलकर काम किया है। Aryan ने समझा कि असली सफलता मित्रता और संयोजन में है। वह ने Neil की मेहनत की सराहना की और उन्होंने मिलकर एक नया प्लान बनाया। वे गुब्बारे की तकनीक सीखने के बाद फिर से काम करने लगे और अब उनके गुब्बारे आसमान को छू गए। Aryan और Neil ने दिखाया कि सही मित्रता और संयोजन से हर कठिनाई को पार किया जा सकता है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सच्ची मित्रता में विश्वास और संयोजन का महत्व है।